Hello folks, what's up, क्या हाल चाल? This is CA Nikunj Goenka, your tax mentor. Hope you are doing great and you are absolutely enjoying your life. क्यों नहीं सर, एग्जामिनेशंस ओवर हो गया है, अब हम फुल ऑन मस्ती कर रहे हैं, मूवीज देख रहे हैं, सारे के सारे ओटीटी में जितने भी हमारे सीरीज वेब सीरीज बचे हुए थे सब फिनिश कर रहे हैं, दोस्तों के साथ बाहर जा रहे हैं, ठंड का आनंद ले रहे हैं, क्रिसमस का वेट कर रहे हैं, केक खा रहे हैं, ऐश कर रहे हैं। सर करिए सर, आप डिजर्व करते हैं, क्योंकि आपने इतनी मेहनत जो की एग्जामिनेशंस अब वो ओवर हो गया है, अब आपको टेंशन बिल्कुल भी लेने का दरकार नहीं। होता है ना कि सांस ले सकते हैं, थोड़ा सा आराम से रिलैक्स चिल कर सकते हो। ये वीडियो का टाइटल से देखकर आपको समझ में आ गया होगा कि मैं इस वीडियो में क्या बात करने वाला हूं। सीएमए एग्जामिनेशंस ओवर हो गया है, अब क्या करें सर? सर वीडियो आप अभी क्यों बना रहे हैं? क्योंकि सर सिंपल सी बात है, 17 तारीख को आपका एग्जाम खत्म हुआ, आपको कम से कम 3-4 दिन तो दूं, सो that आप अपना खुद से प्राइवेट स्पेस में कंफर्ट लेवल पे सो सको, नींद पूरा कर सको, थोड़ा सा रिलैक्स कर सको। उसके बाद अगर आपका कोई भी वीडियो देखने का क्षमता है तो आप देखिए। तो मैंने 3 से 4 दिन आप लोग के लिए वेट किया, सो that अब आप आराम से रिलैक्स होके ये वीडियो देख सकते हैं। और अगर अच्छा लगा तो शेयर करना, सब्सक्राइब द यूट्यूब चैनल, क्योंकि अगर आपका एग्जामिनेशन ओवर हो गया है तो भी हमारा सफर आपके साथ खत्म हुआ नहीं है, आपको बहुत चीज सिखाना बाकी है। यस, आप सही सुन रहे हैं। इनकम टैक्स का पोर्टल कैसे काम करता है, जीएसटी में कैसे आप रिटर्न्स फाइल करते हो, इनकम टैक्स में आप पैन कैसे अप्लाई करते हो, टैन कैसे अप्लाई करते हो, रिटर्न्स कैसे फाइल करते हो, इनकम टैक्स का सब कुछ प्रैक्टिकल नॉलेज, जीएसटी का सब कुछ प्रैक्टिकल नॉलेज, एमसीए का सब कुछ प्रैक्टिकल नॉलेज। सर अभी तो ये टाइम है कि आपको ये टाइम में मैं आपको सब करवाऊं। तो guys you are hearing me correct. और आज मैं अनाउंस करने वाला हूं बहुत ही जल्दी, जो आपको वीडियो के लास्ट तक आपको देखना पड़ेगा। प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और शेयर करना, subscribe the channel, press the bell icon button. और अगर आप चाहते हो कि आप इस वीडियो से अब थोड़ा सा मोनेटाइज करना स्टार्ट करो, सर मोनेटाइज मैं ये वीडियो को नहीं बोल रहा हूं, मैं मोनेटाइजेशन आपका बात कर रहा हूं कि आप ये वीडियो से मेरे से काफी चीज सीख कर खुद से अब अर्न करना स्टार्ट कर सकते हो। कैसे, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। बल फिलहाल अभी आप एक स्ट्रैटेजी समझो, मैं जो प्लान करके आया हूं आपके लिए। आपका अगर अभी सीएमए एग्जाम्स ओवर हो गया है तो मैं जनरली ये दो बच्चों के दो बच्चों दो ग्रुप्स में आप लोगों को बांटता हूं। सबसे पहला ग्रुप है, कोई स्टूडेंट चाहे वो इंटर दिया हो या फाइनल दिया हो, वो सिंगल ग्रुप दिया है। क्या दिया है? सिंगल ग्रुप, ठीक है ना। उसने एक ही ग्रुप दिया है, मे बी because वो एक ही ग्रुप दे रहा है या फिर उसका एक ग्रुप पहले क्लियर हो चुका है, वो अभी एक ग्रुप ही दे रहा है, ठीक है। अगर वो एक ग्रुप ही सिंगल ग्रुप दे रहा है, मैं अज्यूम कर रहा हूं, अभी मैं उनका बात कर रहा हूं, वो पहली, पहला ग्रुप दे रहे हैं, पहला ग्रुप दे रहे हैं, उनका एक ग्रुप अभी भी बचा हुआ है, ठीक है। एक ग्रुप दे चुके हैं, एक ग्रुप अभी भी बचा हुआ है।
ठीक है, चाहे वो इंटर में हो चाहे फाइनल में हो। मे बी वो ग्रुप वन दिए ग्रुप टू बचा हुआ है, ग्रुप टू दिए ग्रुप वन बचा है इंटर में, या फाइनल में ग्रुप थ्री दे चुके हैं ग्रुप फोर बचा हुआ है, प्लान कर रहे हैं, और ग्रुप फोर दे चुके हैं या ग्रुप थ्री बचा हुआ है। तो सर आपके लिए कोई सोचना नहीं है, वेट मत करिएगा रिजल्ट्स का, इमीडिएटली दूसरे ग्रुप का अपना लेक्चर्स क्लासेस लेना, सेल्फ स्टडी करना स्टार्ट कर दो। प्लीज वेट मत करिएगा रिजल्ट्स का। ये भी मत सोचिएगा कि सर रिजल्ट के बाद सोचते हैं, अगर इस अटेम्प्ट में पास नहीं हुआ, सर मेरा एग्जामिनेशन अच्छा नहीं गया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि नेक्स्ट जो एग्जामिनेशन आपका जून में होने वाला है, आपको दोनों ग्रुप देनी है, ठीक है ना, आपको दोनों ग्रुप देनी है इवन if you fail. मतलब मैं बिल्कुल आपके लिए प्रे कर रहा हूं बेटा कि आप पास होंगे, लेकिन बाई चांस अगर आप पास नहीं हो पाए कोई बात नहीं है, आपको दोनों ग्रुप की तैयारी करनी है जून के लिए। आप ये मन में सोचो, अगर आप दूसरा ग्रुप का प्रिपरेशन अभी स्टार्ट कर देते हो बेटा, आपको पता है कि आपका जो रिजल्ट आ रहा है वो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को प्रोबेबली आ रहा है दो हज़ार चौबीस में, तो आप तब तक तो वेट नहीं कर सकते। आप तब तक क्या करोगे, अदर ग्रुप का जो है अस्सी परसेंट प्रिपरेशन आप कंप्लीट कर लोगे अगर आप अभी से शिद्दत से क्लासेस देखना डेली तीन से चार अगर आप स्टार्ट कर दिए तो शिद्दत से आप ग्रुप टू या व्हाटएवर अदर ग्रुप आप अपना सेवेंटी टू एटी परसेंट कम से कम आप तैयारी कर सकते हो। और उस रिजल्ट के बाद अगर पॉजिटिव रहा तो बहुत बढ़िया, आपको एक ग्रुप ही देना है, अगर नहीं रहा कोई बात नहीं, आप दूसरा ग्रुप को और थोड़ा सा रिवाइज करके अदर ग्रुप जो है उसको आपको आपका ऑलरेडी कवर किया वही है, दोनों रिवाइज करके आप आसानी से जून में दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट प्लीज गलती मत करना कि जून में मैं एक ही ग्रुप दूंगा, ठीक है। मैं उन स्टूडेंट के लिए बात कर रहा हूं जो सिंगल ग्रुप अभी दिए हैं और दूसरा ग्रुप वो जून में देने का सोच रहे हैं, तो दूसरा ग्रुप का प्रिपरेशन इमीडिएटली स्टार्ट कर दीजिए और आपको अभी कुछ करना नहीं है। सर ये जो आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का कोर्सेज लेंगे अभी आपके लिए नहीं, आपके लिए बाद में आएगा, ठीक है, आपको बाद में करना है, अभी आपको ये करना नहीं है। प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का कोर्सेज किन के लिए मैं बताऊंगा। सर अगर हम दोनों ग्रुप दे दिए, सेकंड कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट क्या है सर, अगर हम दोनों ग्रुप दे दिए हैं, ठीक है, नाउ दोनों ग्रुप दे दिए, अब हमारे पास पढ़ने के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि सर सिंगल ग्रुप वालों के पास तो पढ़ने के लिए है, एक ग्रुप का पढ़ाई है, बट जो दोनों ग्रुप दिए उनके लिए पढ़ने के लिए कुछ नहीं है। तो अगर आप दोनों ग्रुप दिए हैं डेफिनेटली सर कहीं ना कहीं you know अपने मन से पूछो, दिल से पूछो, चार दिन हो गया है, एग्जाम खत्म हो गया है, अपने मन से, तन धन मन से पूछो, दिल से पूछो, पेपर्स को एक बार आप देखना स्टार्ट कर सकते हो। आप अब सारे बहुत सारे फैकल्टी सजेस्टेड आंसर भी अपलोड कर रहे हैं, मैं भी अपने एक पेपर का तो दो पेपर का मैंने डाल दिया है, CMA Final IDT का I think old syllabus का मैंने इवैल्यूएशन डाल दिया है, और CMA Inter IDT का I think old syllabus या न्यू सिलेबस में ओल्ड सिलेबस ही होगा, उसका भी मैंने इवैल्यूएशन डाल दिया है। DT IDT का भी मैं डाल दूंगा और बाकी जो भी पेपर्स हैं वो डाल दूंगा इन the coming week, ठीक है। तो सर बोथ ग्रुप्स अगर आप दिए हो और आप मोटा मोटी मोटा मोटी आपको लग रहा है कि सर I think मेरा पेपर्स अच्छा गया है, डिसेंट गया है and I am very confident, ठीक है, I am very confident कि नहीं मेरे को मैं एग्रीगेट में भी पास हो जाऊंगा और मेरा फोर्टी से अबव भी सारे मार्क्स आ जाएंगे, मेरे को ठीक लग रहा है, I am not negative, ठीक है। तो सर आप एक कैटेगरी में फॉल करोगे।
लेकिन अगर आपका पेपर अच्छा नहीं गया, मान लो एक पेपर बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा बिगड़ गया, या मान लो कि आपका पेपर्स ओवरऑल अच्छा नहीं गया, कोई भी स्टूडेंट हो सकता है उसका पेपर अच्छा नहीं गया, तो बेटा मैं पहले इनका बात कर लेता हूँ जिनका पेपर अच्छा नहीं गया। आपको अभी पता है आपका पेपर अच्छा नहीं गया, या फिर आपको ये भी अगर लगता है कि नहीं सर मेरा चांसेस फिफ्टी फिफ्टी है, मतलब फिफ्टी फिफ्टी है। जनरली क्या आता है ना, स्टूडेंट अपने आप को थोड़ा सा कभी कभार ज़्यादा भी आंक लेता है, ठीक है। इंस्टीट्यूट भले ही आपको इतना नहीं आंक रहा है, बट आप अपने मार्क्स को थोड़ा ज़्यादा आंक रहे हो। तो मैं तो मेरा ये सजेशन है, पर्सनल सजेशन है, और कोई का सजेशन कोई और हो सकता है। मेरा ये सजेशन है कि सर अगर आपको लग रहा है कि नहीं मेरा पेपर अच्छा नहीं गया, या मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं हूँ, क्योंकि देखिए कॉन्फिडेंस होता है तो उसका एक अलग मज़ा आता है कि नहीं मेरा अच्छा गया पेपर, मेरा फोर्टी के बिलो तो कोई आएगा नहीं, और मेरा एग्रीगेट अगर किसी भी पेपर में मेरा पैंतालीस पचास भी आ रहा है तो उस ग्रुप में मेरा सिक्सटी सेवेंटी वाला पेपर भी गया। जैसे आईडीटी बहुत ईजी आया था, ग्रुप टू का पेपर आईडीटी बहुत ईजी आया था, डीटी आईडीटी भी ग्रुप वन का बहुत ईजी आया था। मेरे टैक्सेशन पेपर में मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है, फाइनल और इंटर में सारे पेपर्स एवरेज आए थे, बहुत ईजी आए थे, मतलब ठीक ठाक आया था और बच्चा आसानी से स्कोर कर सकता था। Most of the questions from my institute material. तो मेरे हिसाब से अगर आपका पेपर अच्छा नहीं गया दोस्त, या फिर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि नहीं आएगा, तो आपको अभी से ही पढ़ना स्टार्ट कर देना चाहिए, ठीक है। You should not disturb the flow. चार पांच दिन हो गया है, तीन चार दिन और ले लो, रेस्ट करके अपना पढ़ना स्टार्ट कर दो। Don't break the flow. जो फ्लो आपका मेंटेन हुआ है वो फ्लो लाने में ना वापस एक महीना वेस्ट हो जाता है। फ्लो मेंटेन रखिए, आप वो वो सब्जेक्ट्स को टारगेट करिए जो आपको लगता है आपका अच्छा नहीं गया, उस सब्जेक्ट को फिर से उठाइए, ठीक है। क्या आप मिसिंग थे, प्रैक्टिस में मिसिंग थी, कवरेज में मिसिंग थी, टॉपिक्स आपने छोड़ा था, या फिर आप एग्जीक्यूट नहीं कर पाए, कोई चैप्टर्स में आपको प्रॉब्लम था, दोबारा से पढ़िए, रिविजन करिए, उस सब्जेक्ट के फैकल्टी को अप्रोच करिए, उनसे हेल्प मांगिए, जो भी करना है करिए, आपका करियर है, आप रिस्पॉन्सिबल हो। सर अगर रिजल्ट पॉजिटिव आ गया तो बोनस है आपका, कोई बात नहीं है, आपने एक्स्ट्रा हेल्प लिया, आपने एक्स्ट्रा काम किया, बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं है सर। लेकिन अगर आप ये सोचिए बाई चांस अगर आपका रिजल्ट पॉजिटिव नहीं हुआ तो आप जो ये टाइम वेस्ट करते, मेरा बात सुनो, मेरा रिजल्ट आ रहा है ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को, मैं नहीं चाहता कि आप टाइम वेस्ट करिए। जो बच्चे का पेपर अभी अच्छा नहीं गया, टाइम वेस्ट मत करो। ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी में बहुत टाइम है बेटा, ठीक है। इमीडिएटली पढ़ना स्टार्ट कर दो, इमीडिएटली पढ़ना स्टार्ट कर दो, स्पेशली वो ग्रुप, जैसे मान लो आपका एग्जाम्पल <coughs> ग्रुप वन का अकाउंट्स आपका मान लो अच्छा नहीं गया, ठीक है, और आपको डर है कि ग्रुप वन में अकाउंट्स आपका इतना अच्छा नहीं गया कि आपको बाद बाकी पेपर में भी आपका you know exemption भी नहीं आएगा, या फिर आपका ग्रुप वन एग्रीगेट में शॉर्ट हो जाएगा, या फिर ग्रुप वन में आप पास नहीं हो पाएंगे, तो ग्रुप वन के सारे पेपर्स स्टार्ट कर दो। वो आपको खुद से सेल्फ इवैल्यूएशन करना पड़ेगा कि आपका पेपर कैसा गया, ठीक है। So do it please.
And don't break the flow. Sir Christmas new year ठीक है, एक एक दिन मना लीजिएगा, कोई बात नहीं है, बट देखिए बेटा फेस्टिवल्स आते जाते रहेंगे, बट आदमी का ये जो जुनून है ना, ये फटाक से नीचे गिर जाता है। ये जो फ्लो है ना, फ्लो, इसको बोले एड्रेनलिन रश, इसको प्लीज गिरने मत दीजिए, इसको मेंटेन करते हुए चलिए और trust me you will definitely come out with flying colours. आपको लगेगा कि यार ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को मेरा बात मानो, आप सही बात मानो, मैं किसी का बुरा नहीं चाह रहा हूँ, ना मैं किसी के बारे में भला बुरा कह रहा हूँ, ना मैं आपके बारे में गलत सोचने के लिए कह रहा हूँ, बट देखिए आपको प्रैक्टिकल होना पड़ेगा। अगर आपको खुद लग रहा है कि मेरा पेपर सर इतना अच्छा नहीं गया, मैं कुछ पेपर्स में बहुत भयंकर सिली मिस्टेक करके आया हूँ, तो सर आपको ये चीज़ एक्सेप्ट करना पड़ेगा और आपको मूव ऑन करना पड़ेगा। और ट्रस्ट मी ट्वेंटी फर्स्ट फेब तक आप इतने स्ट्रांग हो जाओगे ना, आपको रिजल्ट से डर भी नहीं लगेगा, कुछ नहीं फर्क पड़ता है। मैंने दो महीना बहुत मेहनत किया है, ठीक है, डेढ़ से दो महीना मैंने एक ग्रुप को पूरा तैयार कर लिया है, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि अभी आप फ्लो में हो, अभी आप ब्रेक नहीं करोगे, तो ये चीज जरूर याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन जिनका पेपर्स अच्छा गया है, जो कॉन्फिडेंट है, नहीं सर मेरे को लग रहा है कि मेरा हो जाएगा, मेरे को नहीं लगता कि ऐसा कुछ प्रॉब्लम होगा, तो आप लोग के लिए चार काम है सर, ठीक है। आप लोग के लिए क्या है, आप चार चीज कर सकते हो, ठीक है, इनफैक्ट चारों ही कर सकते हो। सबसे पहले आप लोग स्किल्स पे काम करिए, समथिंग जो आपको समय लगेगा सीखने में, समय लगेगा सीखने में मतलब which will make you ultimately employable. आपको डिग्री से एक बार जॉब मिल जाएगा, बट उस जॉब में ग्रोथ मिलेगा आपके स्किल्स के बेसिस पे, ठीक है। आप कोई भी काम करोगे तो आपको कहीं ना कहीं नॉलेज चाहिए होगा, आपको एक्सपीरियंस चाहिए होगा, आपको बहुत सारे स्किल सेट का रिक्वायरमेंट होगा। तो स्किल्स क्या है ना, पढ़ाया नहीं जा सकता, स्किल्स प्रैक्टिस किया जाता है, ठीक है। आपको प्रैक्टिस करवाया जाएगा कि ऐसे होता है, ऐसे होता है, और तुम जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा तुम अच्छा बोल्ड होगे काम में, ठीक है। तो आपको ना अपने स्किल्स पे ध्यान देना चाहिए। अब कोई स्टूडेंट बोलेगा सर स्किल्स कैसा, क्या हम मैथमेटिक्स का टेबल लर्न कर ले, वैदिक मैथ्स लर्न कर ले, फ्रेंच स्पेनिश लैंग्वेज लर्न कर ले? बेटा जो तुम्हारा कोर्स से रिलेटेड है, जो करियर पाथ तुमने चुना है, उस रिलेटेड स्किल भी तुमको चुनना पड़ेगा ना, ठीक है ना। तुमको उस रिलेटेड स्किल चुनना पड़ेगा। तुमको क्या लग रहा है तुम क्या चीज में फ्यूचर बनाना चाहते हो, तुमको क्या चीज में फ्यूचर बनाना है, वो तुमको उसके हिसाब से जो स्किल सेट रिक्वायर्ड है वो तुमको करना पड़ेगा। आप C S C S C M A prestigious course कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको उसी के हिसाब से जो आपके अंदर स्किल सेट रिक्वायरमेंट है वो होना चाहिए। और इसमें सबसे पहला नंबर आता है बेटा टैक्सेशन का। आपको पता है दुनिया जहान में सबसे बड़ा चीज जो एक C S C S C M A से रिक्वायरमेंट है वो है टैक्सेशन। आपका टैक्सेशन का नॉलेज सुपर से भी ऊपर होना चाहिए, because this is a hard core requirement of the industry. आज कहीं पे भी चले जाइए, डीटी आईडीटी सबका डिमांड है। डीटी आईडीटी लोग जानने वाले कम है, तो आप सोचो अगर आप उसको अच्छे से जान लिए, उसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लिए, उसको फर्दर आपको किसी के, आपको किसी को you know सिखाना है, maybe you can become a teacher like me. मैंने पढ़ के मैं सिखाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, तो मेरा भी तो एक स्किल्स मैंने भी तो सीखा है ना, तब जाके तो मैं सिखा पा रहा हूं। तो वैसे आप भी टैक्सेशन का नॉलेज लेकर आप भी सिखा भी सकते हो भाई, कोई दिक्कत नहीं है भाई, हम लोग साथ में सिखा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। या फिर आप चाहे तो प्रैक्टिस कर सकते हो, आप अपना कंसल्टेंसी विंग स्टार्ट कर सकते हो। Basically guys please start understanding, you can start earning. तो why to wait, why to waste your time? अपने स्किल्स पे ध्यान दो बेटा। टैक्सेशन, इनकम टैक्स हुआ, जीएसटी हुआ, इसको कैसे करते हैं सर, प्रैक्टिकली इसको कैसे करते हैं, इसके प्रैक्टिकल क्या ब्रांचेज है, इसमें एक्चुअल में कहाँ कहाँ इनकम टैक्स में क्या क्या काम आता है, उस काम के लिए अपने को पैसे मिलते हैं। That is an actual economic activity for which you are getting income. Accounting में क्या काम आता है सर? अकाउंट्स के साथ ऑडिटिंग भी अटैच्ड है, तो आपको अकाउंट्स ऑडिट साथ में करना पड़ता है। अकाउंटिंग अपने बनाते कैसे, किसी भी कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आपने बहुत किया कॉपी में, journal entry, ledger, balance sheet, PL, बहुत किया है, बट सर कैसे अकाउंटिंग को अपने एग्जीक्यूट करते हैं, एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में अकाउंट्स को कैसे पढ़ते हैं, एनालाइज करते हैं, अकाउंट्स कैसे बनाते हैं। अकाउंट्स के लिए बहुत फेमस फेमस सॉफ्टवेयर है, टैली उनमें से एक है जो बहुत ज्यादा यूज होता है वर्ल्ड वाइड। तो सर टैली अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर कैसे अपने यूज करते हैं, उसमें एंट्रीज कैसे पोस्ट करते हैं, उसको कैसे एनालाइज करते हैं, वो सीखना चाहिए आपको। फाइनेंस बहुत बड़ा फील्ड है, बहुत बड़ा फील्ड है, एंडलेस फील्ड है। फाइनेंस में आप क्या क्या काम कर सकते हो? आपको स्टॉक मार्केट, स्टॉक मार्केट कैसे काम करता है, आपको नहीं बोल रहा हूं मैं कि स्टॉक मार्केट में जाइए पैसा लगाइए, but you should know knowledge कि सेंसेक्स निफ्टी क्या है, क्या है ये Sensex Nifty, you should know this. इस पे काम करिए, ये आपको एम्प्लॉयबल बनाएगा ज्यादा से ज्यादा। I hope you understanding. Excel, Excel आपका बहुत अच्छा कमांड होना चाहिए। आपको लगता है कंट्रोल सी कंट्रोल we आ गया तो आपको एक्सेल आ गया, ऑल्ट प्लस आ गया तो आपको सम आ गया, equal to sum, equal to difference, equal to sum total, आपको एक्सेल आ गया। नहीं, बहुत सारे फंक्शनैलिटीज होते हैं एक्सेल के। वी लुकअप होता है, एच लुकअप होता है, मैक्रोज होता है, बहुत सारे होते हैं। क्या आपको वो आता है? उस पर काम करिए। इसको काम, अब इसको कैसे आप कर सकते हो? इसके प्रेस्टीजियस प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूट्स है जो आपको इसका स्पेशल ट्रेनिंग देते हैं, उसको खोजिए। आपको यूट्यूब पे सैकड़ों वीडियोस मिलेंगे भाई, यूट्यूब पे तो सैकड़ों वीडियोस मिलेंगे बेटा, बट आपको एक ऑर्गेनाइज जगह जाना चाहिए, ठीक है। अब मैं तो आपको यही बोलने वाला हूं कि टैक्सेशन का जिम्मा मैं पहले उठाना चाहता हूं, ऑल्दो मेरा एक ड्रीम है कि मेरे को अकाउंट्स फाइनेंस में को इसका भी आपको प्रैक्टिकल नॉलेज देना है, क्योंकि मेरा खाली रोल ये नहीं है कि आपको बस पढ़ा दिया हो गया।
मेरे को आपको सारा ओवरऑल आपको एक ग्रोथ, आपको एक ऐसा बना देना है कि कल को आप इंटर पास हो या फाइनल पास हो, आप कहीं पे भी जाइए आपको जॉब मिलना हंड्रेड परसेंट श्योर है, क्योंकि आपके अंदर स्किल है, डिग्री के साथ स्किल है, नॉलेज के साथ स्किल है, जॉब सीख के आए हो। एंड वो है आज का नीड ऑफ द इंडस्ट्री। जितना जल्दी समझेंगे उतना जल्दी आपके लिए बेटर है, ठीक है। अब सर ये हम सीख तो लेंगे, लेकिन हम इसको अप्लाई कहाँ करेंगे? बेटा मेरा ये पर्सनल व्यू है, क्योंकि मैं भी एक फैमिली बिजनेस से बिलोंग करता हूँ, बट मैंने आज तक कभी फैमिली बिजनेस ज्वाइन नहीं किया अपने डैड का। बट मैं गया था पहले स्टार्टिंग में, when before my CA, मतलब सीए मतलब जब मैं क्लास इलेवन ट्वेल्व में था, बीकॉम में था, जब मेरे पास टाइम रहता था, ट्यूशंस का प्रेशर कम रहता था, तो मैं ऐसे ही जाके एक बार देखता था, ऑब्जर्व करता था, पापा के साथ ऑफिस में बैठता, फैमिली बिजनेस में बैठता था। तो मैंने काफ़ी चीज़ वहाँ से भी सीखा, मैंने ऑब्जर्व करके भी देखा। तो अगर आपके, आपका फैमिली बिजनेस है तो ज़रूर वहाँ पे जाया करिए, देखो कैसे क्या हो रहा है, how buying and selling is taking place, उसके अकाउंट्स कैसे मेंटेन हो रही है। Don't waste your time by sitting idle at home. अगर नहीं है तो एक फर्म ज्वाइन करिए, कहीं पे पेड अप ज्वाइन करिए, जहां पे आपको काम सीखना। डोंट सी कितना पैसा मिलेगा, कितना क्या, वो सब नहीं, अभी आपको ये सब फाइनेंस देखना ही नहीं है। फाइनल एग्जाम, डिग्री बनने के बाद, डिग्री मिलने के बाद अपने वो सब सोचेंगे। डिग्री मिलने के बाद अपने आप तुम्हारे पास पैकेज का ऑफर आएगा, तुमको नहीं जाना पड़ेगा। बट अभी तुमको सीखना पड़ेगा, तुमको जहां जाना पड़े सीखने के लिए तुमको सीखना पड़ेगा दोस्त। That is the hard truth of today's life. तो you should join a firm, I think so. Experience के लिए आपको जब आप चाहे तो काफी सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं मेरे को कि सर हम अपना प्रैक्टिकल, अ, जो ट्रेनिंग है वो स्टार्ट कर ले। बिल्कुल कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। अपना प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी स्टार्ट कर सकते हैं, सीए फर्म में भी जा सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन में भी जा सकते हैं, एक एमएनसी में भी जा सकते हैं, कहीं पे भी जा सकते हैं, बिकॉज आपके लिए इंस्टीट्यूट वेराइटी ऑप्शंस खोल के रखा है। बस प्रोफाइल बहुत ध्यान से सुनना कि आपको किस प्रोफाइल में, बस आप कोई भी आपको प्रोफाइल मिल गया, आप किसी भी में चले गए तो वो नहीं चलेगा सर। आपको प्रोफाइल जो है आपके मन लायक मिलना चाहिए। प्लीज इंश्योर दैट कि आपको एक अच्छा प्रोफाइल मिलना चाहिए जो आपके मन लायक हो। वो आप चाहे कुछ भी अपना जो आपका इंटरेस्ट है उसके ऊपर आप सोच सकते हो। एक और चीज अपने को लास्ट में करना है सर, कि सर आप है ना पेपर्स जो आपको लग रहा है कि आपका खराब गया है एग्जामिनेशन में, या फिर खराब इन द सेंस मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि आप तो बोल दिए थे ना पेपर सब अच्छा गया है, जिसमें आपको लगता है कि आप उस पेपर में अच्छे नहीं थे, आप किसी भी तरह से सेल आउट हो गए अपने एग्जामिनेशन में, आपको मार्क्स आ जाएगा क्योंकि आपका लक अच्छा था कि आप you know कि आपका पेपर आ गया जैसे आप चाह नहीं रहे थे वैसा, मतलब जो क्वेश्चंस आपको नहीं करके गए थे वो नहीं आया, बेसिकली आप लकी थे, पर आपका प्रिपरेशन आपको नहीं लगता you are not that great at.
उन पेपर्स को खाली एक बार थोड़ा बहुत रिवाइज करिएगा, क्योंकि सर मैं अगर आपको हंड्रेड परसेंट बोल दूं कि तुम, क्योंकि ये ना पढ़ाई से नाता रिश्ता नहीं टूट जाए बोल के मैं ये चौथा पॉइंट इंट्रोड्यूस किया हूं, क्योंकि अभी तक आप पास नहीं हो, फरवरी को पता चलेगा कि आप पास हुए कि नहीं हुए। आप अपना प्रैक्टिकल स्किल्स पे भी ध्यान दे रहे हो, आप कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस भी ले रहे हो, साथ ही साथ कुछ पेपर्स को भी रिवाइज कर रहे हो जो कि आप बहुत अच्छे नहीं हो या बहुत अच्छे नहीं थे, आपको लग रहा है कि आपको और उसमें कमांड की दरकार है, तो उस पेपर्स को थोड़ा और रिवाइज करो जो आपका इतना अच्छा नहीं गया, ठीक है। तो revise only those papers so that आपका स्टडी से एक रिलेशन बना रहे, आपका स्टडी से क्या रहे, एक रिलेशन बना रहे। तो हमेशा उसी चीज को याद रखिएगा कि आपका स्टडी से एक रिलेशन बना रहे, ठीक है दोस्त। तो सर ये था मेरा एक शॉर्ट चीज। अब मैं आपको बता देना चाहता हूं कि सर आपके लिए मैं लेकर आ रहा हूं एक live webinar. Yes, you are hearing me correct, आपके लिए एक लाइव वेबिनार आ रहा है। Sir save the date, let's understand the income tax portal features, let's understand the income tax portal features. जबरदस्त जबरदस्त सर, आपको इनकम टैक्स का पोर्टल, पोर्टल यानी कि जहां पे एक्चुअल में chartered accountants, cost accountants, company secretary अपना सारा काम करते हैं, वो पोर्टल जिससे सारा रिटर्न्स अपलोड होता है, जिसमें कितने सारे फंक्शनैलिटीज है जो आपको प्रैक्टिकली नहीं पता, थ्योरेटिकली में भी आपके पास ज्ञान हो बट प्रैक्टिकली आपके पास ज्ञान नहीं है, वो मैं आपको सिखाऊंगा लाइव, ठीक है। सेव कर लो ये डेट बेटा, ये फ्राइडे नहीं है, भूल से ये मिसप्रिंटिंग हो गया, ये है आपका ट्यूसडे, ठीक है। ट्यूसडे को आपका यहां पर चलेगा क्रिसमस के बाद, ठीक है, क्रिसमस के जस्ट अगले दिन, ठीक है। I think twenty fifth आपका मंडे है, ट्वेंटी सिक्स ट्यूसडे को आपके लिए मैं शाम को सिक्स पी एम से सेवन थर्टी पी एम डेढ़ घंटे का अपने पहला सेशन रखेंगे, जहां पे मैं आपको इनकम टैक्स पोर्टल में जो मेन फीचर्स हैं जो आपको पता होना चाहिए वो मैं आपको दिखाऊंगा, लाइव दिखाऊंगा अपने अकाउंट से लॉगिन करके, सो that आपको सब पता चले सर कि किस तरह से इनकम टैक्स पोर्टल वर्क करता है। यूट्यूब लाइव होगा ये सेशन, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये मैसेज पहुंचाना। स्ट्रीम जो है वो मैं नीचे लाइव जो है आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, उसका यूट्यूब लाइव का जो स्ट्रीम है वो जरूर जरूर अपने सारे दोस्तों तक पहुंचाना जो भी इस वक्त सोच रहे हैं कि क्या करे क्या करे क्या करे क्या करे। आपका जिम्मेवारी है कि ये जल्द से जल्द मैक्सिमम लोगों तक इसको वायरल करे, हर ग्रुप्स में शेयर करे, because sir बहुत कम लोग हैं जो ये करते हैं। और थोड़ा सा मैंने इस बार और ज्यादा एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लिया कि मैं अपने स्टूडेंट्स तक थोड़ा सा प्रैक्टिकल नॉलेज ऑफ टैक्सेशन का भी एक अवेयरनेस स्प्रेड कर सकूं, ठीक है। तो जरूर से आपको 26 दिसंबर, मैंने 25 तक कुछ नहीं किया क्योंकि अभी आप थोड़े से क्रिसमस के माहौल में बिजी रहेंगे। अगले दिन मैंने 26 का डेट आपके लिए लिया, बहुत टाइम है, आराम से आप प्लीज अपने सारे फ्रेंड्स तक इसको शेयर जरूर करिएगा सो that आपको पता चले कि इनकम टैक्स पोर्टल काम कैसे करता है। अपने बेटा सब कुछ लेने वाले, पता है अपने सब कुछ लेने वाले हैं।
जैसे देखिए मैं आपको ना इनकम टैक्स का वेबसाइट, इनकम टैक्स का वेबसाइट दिखाऊंगा कि सबसे पहले इनकम टैक्स एक्ट कहाँ से आपको पढ़ना चाहिए, इनकम टैक्स में जो फाइनेंस एक्ट आता है, फाइनेंस एक्ट कहाँ से आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। अभी तक तो आप खाली टीचर का स्टडी मटेरियल देखते थे, बट मैं आपको सरकार का ऑथेंटिक वेबसाइट बताऊंगा। फिर मैं आपको इनकम टैक्स का पोर्टल में लेके चलूंगा। आपको इनकम टैक्स का पोर्टल में बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि आप किस तरीके से आप अपना जो है रिटर्न्स को वेरीफाई कर सकते हो, आप अपने आधार को लिंक कर सकते हो, आप इलेक्ट्रॉनिकली इनकम टैक्स पे कर सकते हो, आप अपने पैन को वेरीफाई कर सकते हो कि किसका पैन है, आप अपने टैन डिटेल्स पता कर सकते हो, ठीक है। आप बेसिकली अपना असेसिंग ऑफिसर, आपका असेसिंग ऑफिसर कौन है वो आप पता कर सकते हो। आप अपना पेमेंट स्टेटस, यदि आपने इनकम टैक्स पेमेंट किया तो उसका पेमेंट का स्टेटस क्या है, अप्रूव हो गया है, मतलब कंप्लीट हो गया कि नहीं हो, उसका पता कर सकते हो। आपको कैश विड्रॉल के ऊपर टीडीएस पढ़ाया गया वन नाइनटी फोर एन में, उसके ऊपर आपको पढ़ाया गया था, याद करो कि सर अगर लास्ट तीन साल में अगर आपने रिटर्न्स, उसने रिटर्न्स फाइल नहीं किया तो वो एक तरह से डिफॉल्टर माना जाएगा। तो इसमें अपने को ये फंक्शनैलिटी यहाँ दिया हुआ है कि टीडीएस ऑन कैश विड्रॉल जो है वो किस तरीके से, यहाँ पर देखो PAN of the tax payer and the mobile number, check TDS rate on cash withdrawal under section 194 N, ठीक है। तो जो टैक्स पेयर है बेसिकली अगर बैंक टीडीएस काट रहा है तो पैन उसका डालेगा, अपना मोबाइल नंबर डालेगा, वेरीफाई होगा ओटीपी और उससे उसको पता चल जाएगा, ठीक है। गाइस यही चीज मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि बहुत सारी चीज है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। अगर आप थोड़ा सा इंटरेस्ट लोगे तो मैं आपको काफी सारा चीज कम से कम टाइम में बता पाऊंगा, ठीक है। तो ये वेबिनार है, इसमें आप लोग बहुत सारा चीज सीखेंगे। आप लोग से एक्सपेक्ट करता हूं कि आप 26 दिसंबर ट्यूसडे को शाम 6 बजे लाइव आएंगे मेरे यूट्यूब चैनल पे NikunjGoenka taxmentor, और जरूर जुड़ेंगे मेरे साथ। जो बच्चे इनफैक्ट अभी करेंटली इनकम टैक्स पढ़ रहे हैं उनको भी ये वेबिनार अटेंड करना चाहिए। जो अभी मतलब जो भी है डेढ़ घंटा आप दे सकते हो, जो लोग भी है सबको ये वेबिनार अटेंड करना चाहिए। मेरे हिसाब से तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। मैं यहीं पे रुकूंगा नहीं, मैं एवरी वीक कुछ ना कुछ आप लोग के लिए प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए वेबिनार्स कंडक्ट करूंगा, जहां पर आप लोग को बहुत चीज सीखने को मिलेगा। नेक्स्ट वीक मेरा टारगेट है, इसके बाद न्यू ईयर में <coughs> आप लोग को आईटीआर सिखाऊंगा मैं कि आईटीआर वन कैसे फाइल किया जाता है, आईटीआर वन में क्या-क्या फील्ड्स रहते हैं, आईटीआर टू में क्या-क्या फील्ड्स रहते हैं, आईटीआर थ्री में क्या-क्या फील्ड्स रहते हैं, वो कितने तरह के आईटीआर्स होते हैं, सब कुछ मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाऊंगा दोस्त। उसके लिए बस आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा और बेल आइकन बटन दबा के भी रखना पड़ेगा, क्योंकि यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं पहुंचाएगा आपको वरना। Thank you so much. Take care. God bless you. See you very soon in the next session. Thank you so much for your lovely feedback. And yes, अभी हम लोग क्या जबरदस्त डिस्काउंट ऑफर चल रहा है। If you want to enroll for our courses, चाहे वो इंटरमीडिएट का डीटी हो, आईडीटी हो, फाइनल का आईडीटी हो, सब कुछ पे हम लोग जबरदस्त, अभी क्रिसमस आ रहा है, न्यू ईयर आ रहा है और बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा you know, uh, flexibility maintained है कि सर आप आराम से पढ़ाई करो, बस पढ़ाई के लिए हम लोग बस जी जान करके आप लोग का मेहनत, आप लोग से मेहनत करवाएँगे भी और खुद मेहनत आप लोग के लिए करेंगे भी सर, ठीक है। चलो bye bye, take care, God bless you, see you very soon in the next session.